हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि अब सबसे ज़्यादातर जो केस देखने को मिल रहे हैं पशुओं में पशुओं में फैलने वाली एक से दूसरे में फैलने वाली जो बीमारी FMD, FMD को आप हल्के में न लें। इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज आप कर सकते हैं यदि आपके पशु में हो जाती है, तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा इस बीमारी के बारे में। यदि आप उसका इलाज इस तरह से कर लेंगे तो आप अपने पशु को आसानी से बचा सकते हैं, क्योंकि अब इस मौसम में सबसे ज़्यादातर जो दिक्कत है पशुओं में या फील्ड में इस तरह के केस सब देखने को मिल रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों नहीं इस पर आपको एक डिटेल से वीडियो बना दी जाए और पशु में इस तरह के यदि आपको सिम्टम्स देखने को मिले तो आप तुरंत अपनी गाय भैंस का घर पर भी इलाज शुरुआती स्टेज में कर सकते हैं। लेकिन ये रोग यदि ज़्यादा फैल जाता है तो पशु में दिक्कत पैदा कर सकता है। लिए आपको क्या करना चाहिए डिटेल से, चैनल पर नए आए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, जब भी यदि आपके पशु में FMD के जो शुरुआती सिम्टम्स आते हैं, जो आपको पशु में सबसे ज़्यादातर देखने को क्या मिलते हैं कि यदि आपकी जो दूध देने वाली गाय भैंस है उसमें अचानक दूध की मात्रा कम हो जाती है। यदि दूध की मात्रा अचानक कम हो गई, पशु ने खाना पीना कम कर दिया, मुँह है से यदि आप थोड़ी बहुत यदि लार आ रही है, थोड़ा बहुत टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, ये क्या है कि शुरुआती सिम्टम्स पशु में देखने को मिलते हैं। साथ में पशु में क्या करता है कि पशु धीरे धीरे खाना पीना छोड़ देता है। क्यों FMD के अंदर पशु में मुंह के अंदर छाले हो जाते हैं, खुर में होते हैं वहाँ पर भी छाले हो जाते हैं, तो पशुओं को चलने में दिक्कत आती है। लेकिन FMD Disease के जो सिम्टम्स हैं वह आप आसानी से पहचान सकते हैं। तो सबसे पहले यदि पशु के मुंह से लार आ रही है, पशु के मुंह बार बार जी बाहर निकाल रहा है, खाने के लिए देख रहा है, यदि आप खाना लेकर के जा रहे हैं वह देख तो रहा है लेकिन खाया नहीं जा रहा है, या जब आप पशु को पानी पिला रहे हैं तो वो पानी पीने में आनाकानी करता है, या पानी पीता है तो जिस तरह से पीता नहीं है, पानी को खाने की तरह करता है सब, तो ये देख लेना चाहिए कि पशु में मुँह के अंदर छाले हो गए हैं या खुरपका मुंहपका डिजीज़ हो गई है। और वैसे भी यदि खुरपका मुंहपका डिजीज़ हो जाती है तो आप जिस पशु में भी हो जाए तो आप दूसरे पशु को आप उससे अलग रखना चाहिए, उसका खान पीन अलग रहना चाहिए, जो कि आप जितने भी जो पशुपालक हैं वह अच्छी तरह से जानते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा शॉर्ट में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। साथ में आप अपने पशु को जब भी यदि इस तरह की यदि डिजीज़ हो जाती है तो आपको करना क्या चाहिए। देखो, जब भी यदि पशु में खुरपका मुंहपका रोग हो जाए तो पशुपालक हैं वो पोटेशियम परमैंगनेट जो आपको दिख रही है ये लाल दवा पोटेशियम परमैंगनेट, इसकी थोड़ी सी मात्रा, जिस तरह से आप एक लीटर पानी लिया उसमें चुनटी भर आप उसके अंदर आप पोटेशियम परमैंगनेट मिला दी, इसका पानी सा लाल लाल गुलाबी हो गया, बहुत ज़्यादा गहरी मात्रा में काला नहीं करना, गुलाबी सा हो गया है, तो आप उस पशु के मुंह को अच्छी तरह से सुबह और शाम साफ कर सकते हैं दो से चार दिन। ज़्यादा मात्रा में आपको मिलानी नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। नॉर्मल मात्रा में पोटेशियम परमैंगनेट से मुंह को अच्छी तरह से साफ करें, खुर में है तो खुर को भी अच्छी तरह से साफ करें, इस बात का ये तो आपको करना ही करना है। इससे क्या होता है कि जो इन्फेक्शन है वो दूर होता है और पशु जल्दी रिलीफ लेता है। तो आप शुरुआती स्टेज में आप अपने पशु में ये कर सकते हैं। साथ में पशु में कुछ इस तरह की बोलस का उपयोग करें जिसके अंदर बी कॉम्प्लेक्स भी हो, लिवर स्टेट भी हो, जिस तरह से ये आती है बायोबूस्ट बोलस जो आपको कहीं पर भी मिल जाएगी। बायोबूस्ट बोलस भी आप FMD जो रोग हो गए उन पशुओं को दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम, बड़े पशु में गाय भैंस में मीडियम साइज़ के में एक एक और उससे छोटे हैं तो हाँ दिन में एक बोलस का उपयोग कर सकते हैं। लगातार चार से पाँच दिन दे सकते हैं। पशु की भूख भी बढ़ाती है, साथ में पशु को जल्दी रिलीफ देती है। इनके साथ साथ आपको एक बोलस का उपयोग करना है इसी कंपनी की, जिस प्रकार से ये आती है कोलंबी। ये कोलंबी बोल बोलस है जो टिश्यू रिबिल्डिंग प्रोसेस आती है, जिसके अंदर एंजाइम्स भी हैं, एमिनो एसिड्स, विटामिन हैं और अदर भी आते हैं। तो आपको ये बोलस कोलंबी FMD के अंदर ये रामबाण बोलस है, इसका उपयोग कर सकते हैं। कहीं पर भी आपको मेडिकल पर मिले जो इस तरह की ये बोलस आती है। तो ये बोलस आप बड़े पशु में दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम, कोई भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें भी मिला करके आप अपने पशु को दे सकते हैं, या इसका पाउडर सा बना करके पशु के मुंह के अंदर भी आप लगा सकते हैं यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। ये क्या करती है कि पशु के मुंह के अंदर जो घाव हो गए हैं उसको भरने का ये काम ये बोलस करती है। तो आप इस पाउडर का चूर्ण बना करके भी आपका जो वेटरनरियन है मुँह पर लगा सकता है, या पशुपालक हैं वह भी उसके मुँह के अंदर आप इसका लेप भी कर सकते हैं, और वैसे भी आप अपने पशु को खिला सकते हैं किसी भी बांट या दाना मिश्रण में। तो ये बोलस आप अपने पशु को ज़रूर देनी है। एक तो लाल दवा से आप अपने पशु का मुंह को साफ करना है, और ये जो मैंने बोलस बताई ये आप अपने पशु को देनी है। इससे क्या होता है कि आपके पशु का जो नॉर्मल होती है FMD वह कंट्रोल हो जाती है। यदि आपका वेटरनरियन यदि Treatment भी कर रहा है तो भी आप ये बोलस यदि पशु में देंगे तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट आपके पशु में देखने को मिलेगा। तो ये बोलस आप अपने पशु को ज़रूर खिलाएं, यदि आपको हो जाए तो भी, और यदि Treatment कर रहा है आपका पशु चिकित्सक तो भी बेस्ट रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। अब आपका वेटरनरियन यदि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, टेम्परेचर हाई हो जाए, मुंह से लार आना स्टार्ट हो जाए, मुंह चप चप करना लग जाए, खाना पीना बिल्कुल ही बंद कर दे, तो आपको अपने वेटरनरियन की सलाह लेनी चाहिए। तो उसमें क्या कौन से इंजेक्शन है जो आपका वेटरनरियन लगाता है, ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ वेटरनरियन है वही लगाएं। जिस तरह से इसमें एक इंजेक्शन आपको CPM injection, chlorpheniramine maleate injection बड़े पशु में 10 ml से लेकर के 15 ml intramuscular और मीडियम में 5 से 7 ml ये इंजेक्शन लगाना है। साथ में उन पशुओं को एक तो B complex and liver extract Belamyl, इस इंजेक्शन की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है FMD के केस में। FMD में ये इंजेक्शन लगाना है ताकि घाव भी भरे और किसी भी तरह की कोई दिक्कत होती है तो जल्दी कंट्रोल करे, पशु को एनर्जी भी मिलती रहे, पशु में ताकत भी बनी रहे, पशु यदि खाए नहीं तो भी उसके अंदर एनर्जी बनी रहे। तो आप B complex and liver extract injection, Belamyl injection, बड़े पशु हैं, गाय भैंस हैं, उनमें आप 10 एम एल से लेकर के 15 एम एल इंट्रामस्कुलर, आपको सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन गाय भैंस में लगाना है। मीडियम में है तो 3 से 5 एम एल आप ये इंजेक्शन लगाएं। इनके साथ आपको एक जिस तरह से मिलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल मिलोनेक्स प्लस, क्योंकि इसमें दर्द भी होती है, सूजन बुखार होती है, तो Melonex plus, meloxicam and paracetamol injection बड़े पशु में 15 से 20 M L only on intramuscular ये इंजेक्शन भी लगाएं। मीडियम है तो 10 एम एल। देखो जो ये इंजेक्शन मैंने बताई, ये इंजेक्शन प्रेग्नेंट पशु हो जाता है उन सभी पशुओं के लिए सेफ है। यदि FMD बहुत ही ज़्यादा भयानक रूप ले लेती है तो इसके बचाव के लिए या उसमें इम्यूनिटी बनाए रखने के लिए आपको लिवामाइसोल इंजेक्शन का उपयोग करना है। इंजेक्शन बहुत ज़रूरी है। लिवामाइसोल हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन एक एम एल पर तीस के जी बॉडी वेट, बड़े पशु हैं तो उनमें आप पंद्रह एम एल सबकट इंजेक्शन, आपको ये लिवामाइसोल इंजेक्शन भी FMD बहुत ही ज़्यादा उग्र रूप धारण कर लेती है तो आप इन इंजेक्शन का उपयोग करना है। पशुओं के शरीर पर बहुत ज़्यादा घाव हो जाते हैं, छाले हैं, तो वहाँ पर आप एंटीबायोटिक इंजेक्शन का भी उपयोग कर सकते हैं क्योंकि जल्दी ठीक होने के लिए। तो इसमें आप बेंथिफिन एलेक इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं, जो बेंजाथीन एंड पेनिसिलिन आता है इंजेक्शन, ये इंजेक्शन भी आप इसकी एक डोज पशु को लगा सकते हैं। देखो ये जितने भी जो मैंने इंजेक्शन बताए हैं सभी के सभी इंजेक्शन प्रेग्नेंट पशु के लिए सेफ हैं। जितने भी जो इंजेक्शन बताएं ये इंजेक्शन आपको अपने वेटरनरियन से लगाने हैं। ये इंजेक्शन तब लगाने हैं जब यदि आपका पशु, यदि आप शुरुआती स्टेज में प्राथमिक Treatment कर रहे हैं, जिस तरह से आप दवा का प्रयोग करें, टेबलेट बोलस दे रहे हैं, फिर भी ठीक नहीं हो रहा है तो आप इंजेक्टेबल लगाएं। इंजेक्टेबल के साथ भी आप ये बोलस का उपयोग करें और साथ में आप अपने पशुओं को खाने पीने में जितना हो सकता है नरम आहार दें, जितना हो सकता है हरा चारा पर्याप्त मात्रा में डालें और जो फीड सप्लीमेंट के तौर पर आप बांट बांट पशु को दें, गेहूं का दलिया है उसके अंदर आप गुड़ मिक्स करके दें, सरसों का तेल मिक्स करके दें, यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। देखो इतने समय में आपको मैं पूरी डिटेल से बताने की कोशिश की है और भी यदि आपको प्रॉपर जानकारी लेनी है तो इसी चैनल पर FMD के बारे में और भी डिटेल से वीडियो बनी, वहाँ पर भी आप जाकर के देख सकते हैं। तो ये जितने भी जो मैंने दवा बताई है, चाहे प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, छोटे बड़े सभी पशुओं के लिए सेफ है। तो वीडियो जितना हो सके इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।